हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं ESSENTIALS OF A VALID ACCEPTANCE के बारे में। एक्सेप्टेंस कब वैलिड मानी जाएगी इस बारे में इन्होंने यहाँ पे हमें नौ दस पॉइंट दे रखे हैं, उसको हम एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहला पॉइंट है acceptance must be absolute and unqualified. इसका मतलब ये है कि जो आपने एक्सेप्टेंस के लिए टर्म्स एंड कंडीशन दी हैं या कुछ भी दिया है वो एब्सोल्यूट यानी कि टू दी पॉइंट होनी चाहिए और अनक्वालिफाइड या फिर हम इन्हें अनकंडीशनल भी कह सकते हैं। अगर वो कंडीशनल होंगी या फिर जैसा कि यहाँ पे दे रखा है क्वालिफाइड होंगी तो वो रिजेक्शन के लिए चली जाएंगी, वो फिर ऑफर नहीं, मतलब एक्सेप्टेंस बनेंगी ही नहीं। अगला पॉइंट आता है acceptance must be communicated. Acceptance अगर कम्युनिकेट नहीं करी गई है either by the accept acceptance जो दे रहा है उससे या फिर जो ले रहा है वो, या फिर इस केस में ऑफर जो दे रहा है यानी कि ऑफरी है जो ऑफर एक्सेप्टेंस एक्सेप्ट कर रहा है वो यानी कि ऑफरर, अगर प्रॉपर एक्सेप्टेंस नहीं है कि आपने ऑफर एक्सेप्ट करा है, प्रॉमिस बना है, तो एक्सेप्टेंस नहीं मानी जाएगी। तीसरा पॉइंट आता है acceptance must be in prescribed और रीजनेबल मोड। अगर हमने अपना ऑफर रिटर्न मोड में दिया है तो हमें एक्सेप्टेंस भी रिटर्न मोड में ही चाहिए। अगर acceptance spoken word spoken mode में दी गई थी तो एक्सेप्टेंस यानी कि ऑफर के लिए जो एक्सेप्टेंस है वो भी स्पोकन में ही ली जाएगी। अगर इसको मैं और आगे लेके जाऊं तो अगर एक्सेप्टेंस आपने ईमेल के थ्रू दी है तो वो मैसेजेस के थ्रू रिप्लाई देंगे, वो एक्सेप्टेड नहीं माना जाएगा। Proper and prescribed mode, prescribed का मतलब ही ये होता है कि जो मोड दिया गया है, बताया गया है या यूज़ किया गया है उस मोड के थ्रू ही आपको रिप्लाई देना है, तो ही आपका वो एक्सेप्टेंस माना जाएगा, नहीं तो नहीं माना जाएगा। चौथा पॉइंट है acceptance must be given within a reasonable time और before the offer lapse. Reasonable time का मतलब होता है निर्धारित समय के अंदर। बिफोर दी ऑफर लैप्सेस का मतलब होता है जब ऑफर की समय समय की मतलब जो टाइमलाइन होती है वो ख़त्म हो जाए उससे पहले ऑफर को एक्सेप्ट करना है रीजनेबल टाइम में, या फिर तब तक जब तक टाइम ख़त्म ना हो जाए।
अगला पॉइंट है acceptance can not precede an offer. आपने ऑफ़र दिया ही नहीं है और वो कह रहा है कि मैं पहले से ही उस चीज़ के लिए तैयार हूँ जो आप बोलने वाले हो, तो ये लीगल भी नहीं माना जाता है और इसे एक्सेप्टेंस भी नहीं मानी जाती है क्योंकि अभी तक ऑफ़र ही नहीं दिया गया है। अगला आपके पास पॉइंट आता है acceptance must be given only by the person to whom the offer is made. Offer जिसको दिया गया था एक्सेप्टेंस भी वही देगा। मैंने आपको ऑफ़र दिया कि मेरी गाड़ी ख़रीद लो और आपके पापा या आपका भाई या कोई और अगर आके बोल रहा है कि हाँ हमें वो गाड़ी ख़रीदनी है, वो एक्सेप्टेंस नहीं माना जाएगा। क्यों? क्योंकि पहले मैंने आपको बताया था लीगैलिटी ऑफ पार्टीज़, पार्टी ही मेरे लिए आप बने हो, तो आपके पापा चाहे आपके साथ कितनी भी बात करते हो, आपकी, आपका कोई भी गाइडेंस करता हो, आपको कहीं से भी मॉनेटरी नीड अरेंज करनी हो, कहीं से भी आपको फाइनेंस अरेंज करना हो, लेकिन मेरे लिए तो पार्टी आप हो। जब तक आप या वही पार्टी जिससे प्रॉमिस किया गया था वही एक्सेप्टेंस नहीं देगी, तब तक उसे कंप्लीशन या एक्सेप्टेड नहीं माना जाएगा, क्योंकि आप वो पार्टी हो ही नहीं जिससे कि ऑफ़र दिया गया था। Rejected offer can be accepted only on renewal. इसका ये मतलब ऑफ़र दिया था मैंने आपको, आपने उसे एक्सेप्ट नहीं करा, अब आप चाहते हो कि उसे रिन्यू करा जाए तो भी सिर्फ आपके और मेरे ही बीच में ये बात रहेगी। जबकि इसका एक अगर मैं दूसरा टर्म बताऊँ तो वो ये होता है कि क्रॉस ऑफर होता है, यानी कि ऑफ़र के ख़त्म हो जाने के बाद, रिजेक्शन के बाद दूसरा ऑफ़र बनाना पड़ता है, वो दूसरी चीज़ है, लेकिन हाँ रिजेक्ट करने के बाद रिन्यूअल हो सकता है। अगला पॉइंट आपके पास आता है रिवोकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस। इसको समझाता हूँ मैं ऐसे कि आपने एक्सेप्ट करा था, आपको सब मंजूर था, लेकिन अब मंजूर नहीं है, अब आप उसकी रिवोकेशन चाहते हो। तो जैसा कि यहाँ पे लिखा है under English law acceptance is revocable whereas under Indian law acceptance is irrevocable. यानी कि इंग्लिश law जो बाहर के लॉज हैं उनमें आप एक्सेप्टेंस से मुकर सकते हो, लेकिन इंडियन law में अगर आपने एक बार एक्सेप्ट कर लिया तो आप रिवोक नहीं कर पाओगे। अगला पॉइंट है acceptance to give an acceptance to give an acceptance is not an acceptance. इसका मतलब ये होता है कि आपने एक्सेप्ट किया कि आप दूसरे का ऑफ़र एक्सेप्ट करोगे, लेकिन वो कोई डेफिनेट एक्सेप्टेंस नहीं थी। मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। The process of sending और bringing any matter to the knowledge of the person to whom it is directed. The process of sending और bringing to the notice may be by letter, text, telegram, telephone. इसको आप ऐसे समझिए कि जो आपको कम्युनिकेशन करनी थी वो आपने करी है, लेकिन आपने अभी तक एक्सेप्टेंस जो थी उसकी उसे एक्सेप्ट नहीं करा है।
पूरी तरीके से नहीं खरे उतरे हैं।